नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार के इस युट्यूब चॅनेल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। गर्भावस्था में गर्भवती के शरीर में कई सारे बदलाव होते हैं। गर्भ में शिशु का शारीरिक विकास माँ के खान पान पर निर्भर करता है, इसीलिए गर्भवती माता को अपने खाने पीने पर विशेष ध्यान देना चाहिए। तो चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि कौन कौन सी दस ऐसी चीज़ें हैं जिनको आपको गर्भावस्था में नहीं खाना है या उन चीज़ों का सेवन कम मात्रा में आप कर सकती है। यह दस चीज़ें खाने से क्या-क्या दुष्परिणाम आप पर और आपके गर्भस्थ शिशु पर हो सकता है, यह भी हम इस वीडियो में जानेंगे। वह कौन सी दस चीज़ें हैं जिनसे आपको परहेज करना है गर्भावस्था में, तो ध्यान से सुनिए और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। यदि वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिए। नंबर वन है फ्रूट्स। फ्रूट्स में कच्चा पपीता और पाइनएप्पल आपको नहीं खाना है। कच्चे पपीते में लेटेक्स एंड पेपिन नामक एंजाइम्स होते हैं। लेटेक्स एंड पेपिन गर्भाशय की जो मसल्स होती है उनको कॉन्ट्रैक्शन करने का काम करता है, इसीलिए एबॉर्शन के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। आप पका हुआ पपीता खा सकती है, लेकिन वह भी कम क्वांटिटी में। मैंने सेपरेट वीडियो पपीते के ऊपर बनाया है जो आप संजीवन गर्भ संस्कार के यूट्यूब चैनल में देख सकती है। उसी तरह दूसरा फ्रूट है पाइनएप्पल यानी अनानास। हाँ, आपको गर्भावस्था में अनानास भी पहले तीन महीने में नहीं खाने हैं। पाइनएप्पल हमारे शरीर में ब्रोमेलिन नामक पदार्थ बढ़ा देता है, जिसके बढ़ने के कारण एबॉर्शन का खतरा भी बढ़ जाता है। अनानास सेकेंड ट्राइमेस्टर में और उसके आगे आप खा सकती है, लेकिन वह भी कम क्वांटिटी में। इसके अधिक सेवन से समय से पूर्व प्रसूति भी हो सकती है। तीसरा है अति चाय या कॉफ़ी ना पिए। चाय या कॉफ़ी में कैफीन नामक घटक होता है, जिसका अधिक सेवन आप करती है तो गर्भपात का खतरा बढ़ जाता है। सौ से दो सौ एम एल यानी लगभग एक कप चाय या कॉफ़ी आप दिन भर में पी सकती है, लेकिन उससे ज़्यादा कॉफ़ी या चाय का सेवन आपको नहीं करना है। चौथा है मसालेदार खाना। गर्भावस्था में आपको मसालेदार खाना नहीं खाना है। खाने में तेज़ मिर्च, एक्स्ट्रा नमक तथा मसाले जैसे अचार है, पापड़ है, वो भी आपको नहीं खाना है। इससे आपका डाइजेशन डिस्टर्ब हो सकता है, एसिडिटी की तकलीफ भी आपको हो सकती है। ज़्यादा नमक खाने से बी पी भी बढ़ सकता है और शरीर पर स्वेलिंग भी आ सकती है, जिसका बैड इफेक्ट बेबी के ग्रोथ पे होता है।
नंबर पाँच है, बिना गर्म करे दूध का सेवन आपको नहीं करना है, यानी ठंडा दूध वैसे ही आपको नहीं लेना है। दूध को अच्छे से उबाल कर छान कर ही पिए। कच्चे दूध में साल्मोनेला, ई कोलाई जैसे बैक्टीरिया मौजूद हो सकते हैं, जिसके कारण गर्भवती को डायरिया जैसी शिकायत भी हो सकती है। इसीलिए आपको दूध उबाल कर ही पीना है। नंबर छः है, यदि आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो दो बातें आपको ध्यान रखनी है। एक तो कच्चा अंडा या हाफ फ्राइड आपको नहीं खाना है। दूसरा, आपको कच्चा मांस भी नहीं खाना है। कच्चे अंडे या मांस में साल्मोनेला नामक बैक्टीरिया मौजूद हो सकते हैं, जिसके कारण आपको टाइफाइड जैसी बीमारी भी हो सकती है और जिसका बुरा असर गर्भ में पलने वाले बच्चे के विकास पर हो सकता है। नंबर सात है, यदि आप मछली खाना पसंद करती है तो ध्यान रहे, जिन मछलियों में मर्क्यूरी का प्रमाण अधिक होता है उन्हें आपको बिल्कुल भी नहीं खाना है, जैसे कि शार्क किंग, मैरिकल, स्पेनिश मैरिकल इत्यादि। इन मछलियों में मर्क्यूरी का प्रमाण अधिक होने के कारण यह बेबी के विकास में नुकसानदेह हो सकते हैं। नंबर आठ है, आपको गर्भावस्था में धूम्रपान बिल्कुल भी नहीं करना है। अल्कोहल, स्मोकिंग यह आपको टोटली अवॉइड करना है। धूम्रपान के कारण निकोटीन प्लासेंटा से होकर बेबी के शरीर में पहुंच सकता है, जिससे बेबी के ब्रेन डेवलपमेंट में प्रॉब्लम हो सकती है। नंबर नौ है, street food, bakery product, pack food आपको नहीं खाने हैं। समोसा, कचौरी, पिज़्ज़ा, बर्गर तथा फ्राइड फूड आपको नहीं खाने हैं। इनसे कॉन्स्टिपेशन तथा एसिडिटी की और इंडाइजेशन की समस्या आपको हो सकती है। इससे मचलाहट होके आपको वीकनेस भी आ सकता है। इसीलिए घर का बना शुद्ध ताज़ा भोजन ही आपको खाना है। नंबर दस है, आपको अधिक मीठा सेवन नहीं करना है। इससे आपके दांतों में दर्द की तकलीफ भी आपको हो सकती है तथा जेस्टेशनल डायबिटीज़ यह शिकायत भी आपको हो सकती है। तो इन दस चीज़ों को आपको गर्भावस्था में बिल्कुल भी नहीं खाना है, या आप यदि खाते हैं तो स्मॉल क्वांटिटी में। इसके साथ साथ यदि आप चाहती हैं आपका बेबी मानसिक दृष्टिकोण से भी सुंदर, सुदृढ़ और तेजस्वी हो, सद्गुणों से परिपूर्ण हो, शरीर से तंदुरुस्त हो, तो आप यह पॉसिबल कर सकती है संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। यदि आप बेबी पे गर्भ संस्कार करती है तो आपका बेबी आपकी इच्छा से सद्गुणों से परिपूर्ण हो सकता है। इसके लिए आपको ज्वाइन करना है संजीवन गर्भ संस्कार ऐप, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। वहाँ पे जाके डाउनलोड कीजिए संजीवन गर्भ संस्कार ऐप और बनिए extraordinary mom of extraordinary baby.
तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और एंजॉय कीजिए प्रेगनेंसी का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।